पिछले पाँच साल के अंदर महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स के अंदर बहुत ही बड़े उतार चढ़ाव हमें देखने को मिले हैं। इनमें से एक की कंपोनेंट था जब शिवसेना का दो पार्ट्स में डिवीजन हमें देखने को मिलता है, एक उद्धव बाला साहब ठाकरे वाली जो सेना है एंड इसके साथ साथ एक जो शिंदे ग्रुप की जो सेना है। अब जब ये डिवीजन हुआ एंड कहीं ना कहीं जो महाराष्ट्र के स्पीकर जो राहुल नार्वेकर जी हैं, इनके पास ये फैसला पहुंचा कि आखिर असली शिवसेना कौन है, तो इन्होंने यहाँ पर शिंदे गुट की सेना को असली शिवसेना बोल दिया। इससे पहले ना ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में भी गया था। सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि जब भी हम ये चीज़ें डिसाइड करें कि यार कौन असली पार्टी है कौन नकली पार्टी है, ठीक है ना, तो इसमें किस बेस पे डिसीजन होना चाहिए। यहाँ पर आपको सिर्फ लेजिस्लेचर के अंदर मेजॉरिटी नहीं देखनी, plus at the same time आपको पॉलिटिकल सेंस में भी देखनी है। कहने का अर्थ क्या? कहने का अर्थ ये कि बस ये मत देखो कि वहां पर नंबर्स किसके पास हैं, आपको ये भी देखना पड़ेगा कि जो वहां का कैडर है, जो उस पार्टी का कॉन्स्टिट्यूशन है, वो दरअसल में क्या सारी चीजें कहता है। अब यहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है कि जो महाराष्ट्र के स्पीकर थे उन्होंने शायद सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेटिव मेजॉरिटी देखी कि किसके पास नंबर थे, और नंबर थे शिंदे ग्रुप के पास, इसलिए उनको रियल शिवसेना बोल दिया। पर ये एक तरह से सुप्रीम कोर्ट के निर्णय का उल्लंघन है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें कि उस शिवसेना के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, शिवसेना के काडर्स के अंदर, वहां पर जो सपोर्ट थी शायद वो उद्धव बाला साहब ठाकरे वाले जो ग्रुप थी उसको थी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने स्पीकर से पूछा है कि भाई आपने हमारे वर्डिक्ट को क्या कॉन्ट्राडिक्ट किया है, ताकि पता लग पाए इस चीज़ के रिगार्डिंग। एंड अगर ऐसा हुआ है एक्चुअल में कि स्पीकर ने सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानी, तो हो सकता है कि जो असली शिवसेना है वो उद्धव बाला साहब ठाकरे जी की सेना को बता दिया जाए फ्यूचर के अंदर। ठीक है, तो अभी के लिए स्पीकर से क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि आपने सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट को कॉन्ट्राडिक्ट किया है या नहीं। दोस्तों, डेट है आज की 8 मार्च 2024 एंड आप सभी का स्वागत है आज के प्रीलिम बूस्टर न्यूज डिस्कशन के अंदर। देखो, ऐसा कहा जाता है कि जो महिलाएं हैं ना, वो हमारे समाज की एक बहुत ही मेजर पिलर ऑफ स्ट्रेंथ की तरह काम करती हैं। इसीलिए सारी महिलाओं को और सारे सबको ही बल्कि हैप्पी इंटरनेशनल वुमेन्स डे। इसके साथ ही साथ आज महाशिवरात्रि जी का भी पावन पर्व है, ठीक है ना, तो आप सभी को इस पावन त्योहार की भी बहुत सारी शुभकामनाएं। चलिए आगे डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं, डिस्कस करते हैं सीसीपीए यानी कि सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी के बारे में। देखो, आप लोगों ने ना पिछले कुछ समय के अंदर बहुत सारी एडवर्टीजमेंट देखते हो, है कि नहीं? वो आप जानते हो एडवर्टीजमेंट आती हैं बिल्कुल। अब कई ऐसी एडवर्टीजमेंट होती है ना जो आपको इनडायरेक्टली बेटिंग हो गया, गैम्बलिंग हो गया, जुआ खेलने की लत हो गया, इस तरह की चीजें प्रमोट करती हैं। देखो, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा किसी पर्टिकुलर कंपनी का, पर बहुत सारे आप लोग भी ना जब देखते हो इस तरह की चीजें तो इनडायरेक्टली वो प्रमोट करते हैं, स्पेशली हमारे यूथ के अंदर।
और आजकल तो बहुत सारे बच्चे भी, बहुत सारे यूथ भी हमारा इसके अंदर इन्वॉल्व हो गया है। वो इनडायरेक्टली जुआ ही है एक तरह का, जहाँ पर कई बार स्पोर्ट्स के अंदर हो गया, गेमिंग बोल के उनको यहाँ पे जुए की लत यहाँ पे लगवाई जाती है। तो सीसीपीए जो सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी है, उसने सभी स्टेक होल्डर्स को वार्न किया है कि अगर आपने इस तरह की कुछ भी एंडोर्समेंट करी तो आपके ऊपर बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। और यहाँ पर आप नोटिस करोगे ना, इन्होंने सबके ऊपर एक्शन लेने की बात करी है, चाहे वो सेलिब्रिटीज हो, चाहे वो मैन्युफैक्चरर्स हो, चाहे वो पब्लिशर्स हो, इंटरमीडियरीज हो, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हो, ब्रॉडकास्टर्स हो, एंडोर्सर्स हो, कोई भी यहाँ पर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली बेटिंग या गैम्बलिंग जैसी चीजें प्रमोट करता हुआ पाया गया तो उसके ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा, ऐसा यहाँ पे सीसीपीए ने बोल दिया है। अब आप पूछोगे सर ये सीसीपीए कौन है? सीसीपीए है सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथॉरिटी। ये आपकी मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंतर्गत आती है। यहाँ पर आपको चीफ कमिश्नर आपको देखने को मिल जाएंगे इसके हेड, एंड साथ साथ दो और कमिश्नर्स होते हैं जो कि यहाँ पे इसके साथ डील करते हैं। है क्या यहाँ पर गुड्स के लिए और सर्विसेज के लिए दोनों का प्रावधान है। तो एक कमिश्नर आपके गुड्स के ऊपर काम करेंगे, बाकी दो आपके सर्विसेज के रिगार्डिंग काम करेंगे। इसके अलावा सीसीपीए की इन्वेस्टिगेशन विंग भी है जिसको डायरेक्टर जनरल हेड करते हैं। इसके अलावा आपके जो डीसी होते हैं, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, उनके पास भी पावर होती है कि मान लो कुछ अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस है या फिर कंज्यूमर राइट्स वायलेट हुए हैं तो उन पावर्स को ये इन्वेस्टिगेट, मतलब उन मुद्दों को ये इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत ये एक रेगुलेटरी बॉडी है सीसीपीए, एंड इस तरह से इसके पास बहुत सारी पावर्स हैं, ये इंक्वायरी कर सकती हैं, कोई कंप्लेंट वगैरह इनके पास आए या फिर अपनी मर्जी से भी सुओ मोटो भी अब ये कॉग्निजेंस ले सकती हैं। ठीक है, इन्वेस्टिगेशन मैंने आपको बता ही दिया कि अगर कुछ गड़बड़ घोटाला पता लगता है तो उसको इन्वेस्टिगेट भी किया जा सकता है एंड इंश्योर कर सकते हैं कि अगर किसी भी जगह के ऊपर कुछ गलत एडवर्टीजमेंट हो रही है, कुछ लोगों को गलत प्रूफ किया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर एक्शन लिया जा सकता है। बहुत सारी ऐसी देखो एडवर्टीजमेंट होती हैं जो आपके कस्टमर को कहीं ना कहीं बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करती हैं, उनसे पैसे हथियाने की कोशिश करती हैं, तो उनके इस एक्शन यहाँ पे सीसीपीए ले सकती है। एंड अगर मान लो कोई ऐसा प्रोडक्ट लगता है जो कोई गड़बड़ है, यहाँ पे कुछ डेंजरस है, तो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को, उस प्रोडक्ट पर्टिकुलर सर्विस को विदड्रॉ भी किया जा सकता है, उसको रिकॉल भी किया जा सकता है। एंड अगर मान लो कुछ रॉन्ग या मिसलीडिंग या फिर कंज्यूमर्स को कुछ ऐसी गलत एडवर्टीजमेंट दी जा रही है तो उस एडवर्टीजमेंट को ये डिसकंटिन्यू भी करवा सकते हैं। ठीक है ना, तो इस तरह से आप नोटिस करोगे कि ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं सीसीपीए की पावर्स के अंतर्गत। थोड़ा और एक दो बातें देख लेते हैं इस चीज़ के रिगार्डिंग की। एक्चुअल में अगर आप नोटिस करोगे तो बैटिंग और गैम्बलिंग है वो इंडिया के मेजॉरिटी ऑफ द रीजन्स के अंदर आप जानते हो इलीगल ही है। एंड कहीं ना कहीं आजकल गेमिंग के नाम देकर इस तरह के प्लेटफॉर्म्स और ऐप्स बहुत सारी आ चुकी हैं जो कि इस चीज़ को प्रमोट कर रही हैं।
इनफैक्ट ना इस पर्टिकुलर एडवाइजरी के अंदर यहाँ पे इन्होंने बात करी guidelines for prevention of misleading advertisement and endorsement for misleading advertisement 2022। तो ये 2022 के अंदर जो गाइडलाइंस आई थी ना, उनका यहाँ पर इन्होंने जिक्र किया है इस पर्टिकुलर एडवाइजरी के अंदर कि देखो आप लोग ना इस पर्टिकुलर एडवाइजरी को मान नहीं रहे हो एंड इस वजह से आप कहीं ना कहीं रूल्स का उल्लंघन कर रहे हो। कई बार ना आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ जैसे ना कुछ जो आपके सरोगेट एडवर्टीजमेंट होती है वो भी देखने को मिलती है। सरोगेट का मतलब क्या होता है, देखो जैसे इनडायरेक्टली एडवर्टीजमेंट करी जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल आप लोगों ने ना कई बार किंगफिशर की एड्स देखी होंगी, ठीक है ना, उनकी एडवर्टीजमेंट्स के अंदर ना कभी भी वो किंगफिशर दारू को प्रमोट नहीं करते हैं, वो इनडायरेक्टली कुछ और चीज़ें प्रमोट कर रहे होते हैं। सिमिलरली आपके जो म्यूजिक सीडीज़ की कई बार प्रमोशन होती है, ठीक है, उसके माध्यम से वो इनडायरेक्टली आपकी अल्कोहल की प्रमोशन कर रहे होते हैं। तो ये सब चीज़ों को यहाँ पे प्रोहिबिशन कुछ जगह के ऊपर करी गई है इन पर्टिकुलर रूल्स के अंतर्गत जो रिस्ट्रिक्टेड है, ठीक है ना। इस तरह की चीज़ों के साथ साथ यहाँ पे लिंकेज इसका देखने को मिल जाएगा। बाकी रिग्रेस स्क्रूटनी होती है इनके द्वारा एंड कहीं ना कहीं कोई अगर वायलेट करता है इन सभी चीज़ों को तो उनके लिए पेनल्टी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। मेजरली हमारे लिए इंपॉर्टेंट है सीसीपीए एंड कुछ ये फैक्ट जानना कि हाँ इस तरह की बैटिंग और गैम्बलिंग के रिगार्डिंग एक्शन लिया जाता है। आगे बढ़े उससे पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आप सभी के लिए, जो हमारा विश्वास दिवस ऑफर है वो टेंथ मार्च तक वैलिड है, जिसके माध्यम से आप हमारे सारे कोर्सेज के अंदर क्वालिटी के साथ साथ अब बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल कोर्सेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, चाहे वो Sankalp 4.0 हो, Titan 2.0, Prahar 2.0 हो, ये सारे कोर्सेज आपको बिल्कुल मदद करेंगे आपके एग्जाम को अच्छे से क्लियर करने के लिए। एंड 10 मार्च तक अगर आप इनके अंदर एनरोल होते हैं तो डेफिनेटली बहुत अच्छे डिस्काउंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, तो आप अपने ड्रीम को बहुत अच्छे से यहाँ पे कंप्लीट पूरा उसको कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप हमारा 3 साल का कोर्स प्रारंभ 2026 लेना चाहते हो तो वहां पर भी बहुत कम कॉस्ट हो चुकी है, जो कि आपको सेमेस्टर वाइज अपने अपने टारगेट्स कंप्लीट करने के अंदर हेल्प करेगी। तो ये सारे पर्टिकुलर कोर्सेज का जो लिंक है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है, वहां पर जाकर आप डेफिनेटली इस विश्वास दिवस के स्पेशल ऑफर को यूटिलाइज कर सकते हो। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, that is growing HIV drug resistance to, ये पर्टिकुलर ड्रग की मैं बात कर रहा हूँ, डीटीजी जिसको नाम है डोलेटिग्राविर, ठीक है ना। ये नाम मैं हो सकता है गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ, पर आपको मुद्दा समझने की आप कोशिश करो। देखो जब हम बात करते हैं ना HIV, human immuno deficiency sorry human immuno virus की जब हम बात करते हैं तो अपने आप में ना बहुत ज़्यादा एक कंसर्निंग चीज़ हो जाती है। तो यहाँ पर प्रॉपर अगर हम बात करते हैं, जैसे एड्स वगैरह की बात करते हैं, एचआईवी आप जानते होंगे, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस की अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली एचआईवी क्या है, एक वायरस है जो कि हमारे इम्यून सिस्टम को अटैक करता है। अब कई बार आपने नोटिस भी किया होगा, जैसे अगर आप हेयर कट करवाने जाते हो तो वहाँ पर हर बार वो उस चीज़ को चेंज करता है नीडल्स वगैरह को। इस तरह से होता पता क्या है कि एक्चुअल में ब्लड से, सीमन से, वजाइनल फ्लूइड से या ब्रेस्ट मिल्क से कहीं ना कहीं एचआईवी ट्रांसमिट हो सकता है। और इसका कहीं ना कहीं हमारी बॉडी के ऊपर इंपैक्ट भी पड़ता है, क्योंकि आप खुद देखो ना कि अगर उसने इम्यून सिस्टम को ही अफेक्ट कर दिया, उसी को अटैक कर दिया, तो कुछ भी छोटी मोटी आपको बीमारी होती है तो उस वजह से हम उस इन्फेक्शन को, उस डिजीज़ को हम फाइट नहीं कर सकते। एचआईवी की वजह से क्या होता है, आपकी डब्ल्यूबीसी हो गया, वाइट ब्लड सेल हो गया एंड टी हेल्पर सेल, इसको ये डिमोलिश कर देता है एचआईवी। एंड अगर मान लो ये ट्रीटमेंट इसका प्रॉपरली नहीं किया जाता तो कहीं ना कहीं पर्सन किसमें, किस स्टेज में आ जाता है, एड्स के अंदर, acquired immuno deficiency syndrome stage इसके अंदर आ जाता है। अब ध्यान रखना, इसको टेस्ट करने के लिए ना हमारे पास एक टेस्ट है, ELISA test. ELISA is enzyme linked immunosorbent assay test. इसके माध्यम से हमें पता लगता है कि ब्लड के अंदर हमारी एंटीबॉडीज हैं एंड उस हिसाब से हम एड्स को डिटेक्ट कर सकते हैं। तो ट्रीटमेंट देखो बहुत प्रॉपर, इसका क्योर तो नहीं है, पर इसको एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी के माध्यम से इसको मैनेज किया जा सकता है। अब एक आपके दिमाग में आएगा, सर ये रेट्रोवायरल क्या चीज़ है? देखो रेट्रोवायरस कुछ नहीं है, एक तरह का वायरस ही है, ठीक है। एंटी मतलब उसको खत्म करना, वायर, रेट्रोवायरस है एक तरह का ऐसा वायरस जो आरएनए, राइबोन्यूक्लिक एसिड को यूज करता है as its genetic material, not DNA, उसको बोलते हैं रेट्रोवायरस। और एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी के माध्यम से हम कहीं ना कहीं इसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। इसके अलावा तो एक तो एआरटी हो गया, इसके अलावा एचएएआरटी यानी कि highly active anti retroviral therapy, यहाँ पर भी कुछ पर्टिकुलर ड्रग्स को हम यूटिलाइज करते हैं जिसके माध्यम से एचआईवी का रेप्लिकेशन रुक जाता है। अब ये जो पर्टिकुलर मैं ड्रग की बात कर रहा हूँ ना, ये टिविकाई के ब्रांड नेम के अंतर्गत यहाँ पे सेल करी जाती है। ऐसा देखा गया है कि अब एचआईवी पेशेंट्स के अंदर ना इसके लिए रेजिस्टेंस इंक्रीज हो रही है। मैंने आप लोगों को ना कई बार एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस या फिर एंटी बैक्टीरियल रेजिस्टेंस के बारे में समझाया हुआ है। तो सिमिलर ही चीज़ ये है कि पेशेंट्स के अंदर अब ये मेडिसिन उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं कॉज कर रही है, लोग इसके रिगार्डिंग अपना रेजिस्टेंस शो कर रहे हैं। इनफैक्ट ना अभी रिसेंटली एक ऐसा केस भी आया है जहां एक मदर के अंदर ये रेजिस्टेंस थी इस पर्टिकुलर ड्रग की, जब उसका बेबी बॉर्न हुआ तो ये बच्चे के अंदर भी उसके लिए इस पर्टिकुलर ड्रग के लिए आपकी रेजिस्टेंस देखने को मिली। तो ये अपने आप में एक बहुत ही कंसर्निंग चीज़ है कि हमारे पास पहले ही ड्रग्स की यहाँ पे कमी है इस चीज़ के रिगार्डिंग, और इस तरह से अगर एचआईवी ड्रग के रिगार्डिंग रेजिस्टेंस इंक्रीज होती रहेगी, कहीं ना कहीं हमें इस पर्टिकुलर एचआईवी के साथ लड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। एंड इसके अलावा ना अगर हम नोटिस करें पिछले कुछ ट्रेंड्स की, तो हमारी जो कोशिश है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने की, वहाँ पर हेल्थ भी एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। तो एचआईवी ना कम नहीं हो रहा, ये बल्कि उल्टा बढ़ रहा है। तो हमारे एसडीजी टारगेट बहुत ही ट्रैक से बिल्कुल पटरी से बिल्कुल नीचे गिरे पड़े हैं। मैं इंडिया की बात नहीं कर रहा, पूरी दुनिया भर की बात कर रहा हूँ। These targets are way off track, getting it. और ऊपर से ड्रग रेजिस्टेंस का इंक्रीज होना, ये तो अपने आप में और भी बड़ी चिंताजनक बात बन जाती है।
ठीक है, थोड़ी कंसर्निंग बात होगी I know, but ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है INS Jatayu at Minicoy island. क्या अर्थ है इस चीज़ का? देखो, जब हम बात करते हैं ना आईएनएस जटायु की, तो इंडियन नेवी के द्वारा इसको कमीशन किया गया है, मतलब मिनिकॉय के ऊपर आईएनएस जटायु को। ये क्या है? ये हमारा नेवल बेस है। एक्चुअल में क्या होता है ना, इस तरह के नेवल बेसेस बनाए जाते हैं अलग-अलग आपके एरियाज़ के ऊपर। तो एक्चुअल में अगर मैं बात करता हूँ ना लक्षद्वीप की, तो लक्षद्वीप के अंदर आपको यहाँ पे कावारती देखने को मिलता है, ठीक है, एंड उसी के नीचे आपको यहाँ पे मिनिकॉय आइलैंड देखने को मिल जाएंगे। बिल्कुल ठीक बात है। तो दरअसल में ना हमारा लक्षद्वीप के अंदर ऑलरेडी हमारे पास इंडियन नेवल बेस है। क्या नाम है? कावरती के अंदर ऑलरेडी आईएनएस द्वीप रक्षक जो है वो एग्जिस्ट करता है, पर हमने एक नया नेवल बेस कमीशन किया है कहाँ पर? मिनिकॉय आइलैंड के ऊपर, that is INS Jatayu. तो ये नाम आपको ध्यान में रखना चाहिए। ये दो यहाँ पे आपको नेवल बेस देखने को मिल जाएंगे। पहले सिर्फ एक ही था कावरती, जो कि लक्षद्वीप की कैपिटल है, वहां पर था। अब ये दूसरा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और मिनिकॉय की लोकेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप नोटिस करो, ये एट डिग्री और आपका नाइन डिग्री चैनल, इन दोनों के बीच में लोकेटेड है। जैसे आप लोगों ने अंडमान और निकोबार आइलैंड मैंने जब, जब आपको पढ़ाया था, मैंने आपको बताया था जो टेन डिग्री चैनल है वो अंडमान और निकोबार को सेपरेट करता है। उसी तरह से यहाँ पर ना नाइन डिग्री चैनल और एट डिग्री चैनल के बीच में आपको मिनिकॉय आइलैंड देखने को मिल जाएगा। अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। तो इसका इंक्रीज होना, इसका यहाँ पे नेवल, आपका नेवल बेस बनना, Jatayu, INS Jatayu at Minicoy island, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। थोड़ा सा मैं आपको इसको और इंपॉर्टेंस बताता हूँ, आप खुद एक बार नोटिस करो यार, इससे लक्षद्वीप आइलैंड के अंदर हमारा जो फुट होल्ड है वो इंक्रीज हो रहा है, एंड सर्वेलेंस के अंदर हमारी मदद करेगा। चाइना की जो ग्रोइंग प्रेजेंस है इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर, चाहे वो मालदीव्स वाला रीजन ही हो, हो क्यों ना हो गया, वहाँ पर भी हमें यह मदद करेगा। तो कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट भी होगा लक्षद्वीप आइलैंड का। एंड अगर कुछ भी इशू आता है वेस्टर्न अरेबियन सी के अंदर, तो हम one of the quick responders की तरह हम यहाँ पे एक्ट कर पाएंगे। एंड ओवरऑल सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर भी इंपॉर्टेंट ये माइलस्टोन की तरह काम करता है। ध्यान रखिएगा, कावारती के अंदर जो आईएनएस द्वीप रक्षक है, उसके बाद ये सेकंड नेवल बेस आपको लक्षद्वीप के अंदर देखने को मिल जाएगा, राइट। ये नाइनटीन एटीज़ के अंदर नेवल डिटैचमेंट मिनिकॉय सेटअप किया गया था, बट अब जो रिसेंट चीज़ है वो आपको आईएनएस जटायु के बारे में जाननी चाहिए। बाकी मिनिकॉय के बारे में पढ़ लो, ठीक है। सदर्न मोस्ट आइलैंड है लक्षद्वीप का, जहां पर आपको vital sea lane of communication, SLOC बोलते हो ना, वो यहाँ पे आपको important sea lane of communication आपको देखने को मिल जाएंगे, जिस तरह से आपके बहुत इंपॉर्टेंट रूट्स हो गया, पोर्ट्स हो गया, लॉजिस्टिक्स के लिए कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट ये बन जाते हैं, राइट। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, that is infrastructure facilities of project Seabird. अब ये क्या है सर प्रोजेक्ट सीबर्ड? देखो, डिफेंस मिनिस्टर के द्वारा ना कुछ इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है इंडियन नेवी के लिए, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, that is Karnataka का कारवार। ये लोकेशन आपको कारवार पता होनी चाहिए, कर्नाटका के अंदर है। अब ये है क्या, what is project Seabird?
देखो प्रोजेक्ट सीबर्ड इंडिया का सबसे बड़ा नेवल प्रोजेक्ट है। इसका काम क्या है? इसका काम है आपके फ्लीट्स को, आपके वारशिप को मेंटेन करना और फ्लीट्स को असिस्टेंस को प्रोवाइड करना। तो यहाँ पे कारवार कर्नाटका के अंदर लोकेटेड है। इसके दो प्रोजेक्ट्स हमें देखने को मिले थे। एक्चुअल में स्टार्ट हुआ था ये 2005 के अंदर प्रोजेक्ट सीबर्ड। उसके माध्यम से, ठीक है ना, अगर आप नोटिस करोगे यहाँ पर 10 शिप्स को फैसिलिटीज प्रोवाइड करने का ऑब्जेक्टिव था, फिर ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद 2011 के अंदर सेकेंड फेज स्टार्ट हुआ प्रोजेक्ट सीबर्ड का। पहले फेज के अंदर तो हमने अलग अलग एसेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, जैसे फॉर एग्जांपल ब्रेक वाटर हो गया, कुछ एरियाज हो गया जहाँ पे 10 शिप्स को अकोमोडेट करा जा पाए। तो इस तरह से फर्स्ट प्रोजेक्ट के अंदर था। पर फेज टू प्रोजेक्ट सीबर्ड का यहाँ पर इसको हम फर्दर एक्सपेंड कर रहे हैं। वी आर एक्सपेक्टिंग कि जो फेज़ टू ए था उसके अंतर्गत थर्टी टू शिप्स हो गया, सबमरीन्स हो गया, हम उनको अकोमोडेट कर पाएंगे। एंड आपकी जो अलग अलग बिल्डिंग्स हो गया उनको कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, स्ट्रक्चर्स हो गया, ताकि इन्वायरमेंट गाइडलाइंस को मीट किया जाए। बेसिकली पॉइंट ही सिर्फ इतना है कि इसके माध्यम से हम अपनी वॉरशिप्स को मेंटेन कर पाएँ एंड फ्लीट्स को असिस्टेंस दे पाएँ। उसके लिए प्रोजेक्ट सीबर्ड है, उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ को हम रेगुलरली एक्सपेंड करते जा रहे हैं। फेज़ वन के अंदर थोड़ी कम फैसिलिटीज़ थी, फेज़ टू के अंदर हमने फर्दर उनको एक्सपेंड करते हुए अपनी जो वॉरशिप्स को मेंटेन करने की कैपेबिलिटी है एंड फ्लीट्स को असिस्टेंस देने की कैपेबिलिटी है उसके अंदर एक मेजर इंक्रीज किया है। नेक्स्ट चलते हैं Orans the sacred groves of Rajasthan के ऊपर। देखो राजस्थान की स्टेट गवर्नमेंट ने ना ओरान्स को कम्युनिटी सॉरी डीम्ड फॉरेस्ट की तरह यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है एक नोटिफिकेशन के थ्रू, जिस वजह से वहाँ के लोकल लोगों के लिए एक थोड़ा सा कंसर्न बन चुका है। एक्चुअली पहले मैं आपको डीम्ड फॉरेस्ट समझा देता हूँ कि डीम्ड फॉरेस्ट क्या होते हैं। डीम्ड फॉरेस्ट ऐसे एरियाज को बोलते हैं जो कि फॉर्मली क्लासीफाई नहीं होते फॉरेस्ट की तरह by central and state authorities in their official records, ठीक है ना। तो उनको फॉरेस्ट की तरह पूरा कंसिडर नहीं किया जाता ऑफिशियल रिकॉर्ड्स के अंदर। अब जब मैं बात करता हूँ ओरान्स की, तो ओरान्स क्या है, एक सेक्रेड ग्रोव्स हैं। सेक्रेड ग्रोव्स हमने कई बार पढ़े हुए हैं। ये सेक्रेड ग्रोव्स बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं वहाँ की लोकल कम्युनिटीज़ के लिए, क्योंकि उनके लिए इनका रिलीजियस सिग्निफिकेंस, कल्चर सिग्निफिकेंस होता है। काफ़ी सारे लोग इनको पूजते भी हैं इन पर्टिकुलर आपके जो अलग अलग आपके जो स्पेसेस होते हैं। अब इस वजह से क्योंकि इनको पूजा जाता है तो डेफिनेटली इनको कोई काटता नहीं, इन पेड़ों को कोई इनको गिराता नहीं, क्योंकि इनकी रिलीजियस एंड स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस होती है। लाइव स्टॉक ग्रेजिंग वगैरह के लिए भी इनको यूज़ किया जाता है। हैबिटेट अगर हम बात करें ना तो जिबी, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जब मैं बात करता हूँ, आप जानते हो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड राजस्थान का स्टेट बर्ड है और मेजर पॉपुलेशन जिबी की आपको राजस्थान के अंदर ही देखने को मिल जाती है। तो ओरान्स जो है ना, they are amongst the last natural habitat of great Indian bustard. पर अभी जैसे सरकार पता क्या कर रही है, सरकार हो गया वहाँ के और जो प्राइवेट कंपनियां हो गया, वो क्या कर रही है, अब इस कैटेगराइजेशन के माध्यम से जो ओरान्स को कैटेगराइज कर दिया as a waste land categorize कर दिया मान लो, उसकी वजह से क्या हो रहा है, बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो रहा है। एंड यहाँ पर ना इन पेड़ों को काटा जा रहा है, इन पेड़ों को काट कर वहाँ पे क्या कर रहे हैं, वहाँ पर सोलर प्लांट लगाए जा रहे हैं। तो ये फिर से हमारे सामने एक एग्जाम्पल आया है जहाँ पर हम अपने सेक्रेड ग्रेव्स को काट कर उसको प्राइवेट कंपनीज को दे रहे हैं, वहाँ पर सोलर प्लांट्स यहाँ पे लगाए जा रहे हैं। मैं समझ सकता हूँ, देखो बिल्कुल सोलर एनर्जी इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बट कहीं ना कहीं लोकल कल्चर को भी प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो इस वजह से ओरान्स बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, ठीक है ना, कि लोकल्स के लिए वहाँ के लिए सेक्रेड ग्रोव्स हो गया, ओरान्स अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप जानते ही हो कि बन जाते हैं। और सेक्रेड ग्रोव्स को अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे मैंने आपको बताया राजस्थान के अंदर ओरान हो गया, बिहार के अंदर सरना हो गया, हिमाचल प्रदेश के अंदर देववन के नाम से जानते हैं, कर्नाटका के अंदर देवरकडू हो गया, केरला के अंदर कवू हो गया, मध्य प्रदेश के अंदर देव के नाम से, महाराष्ट्र के अंदर, तो इस तरह से सभी नाम आप यहाँ पे देख सकते हो अलग अलग नामों से जिस हिसाब से सेक्रेड ग्रोव्स को बुलाया जाता है। तो ये कुछ टॉपिक्स थे जो आज हमें डिस्कस करने थे। इसी टॉपिक्स के ऊपर कुछ मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। जिम कॉर्बेट एक एडिशनल क्वेश्चन है जो मैंने कल आपको बताया भी था, कल स्टार्टिंग हमने न्यूज़ की यहीं से करी थी, बाकी तो आज हमने डिस्कस करी, तो बड़े आराम से आप इन सभी का आंसर मुझे कमेंट्स में बता सकते हो ट्रू और फॉल्स की मदद से। इसके अलावा कल जो होमवर्क दिया था उसको डिस्कस कर लेते हैं। देखो जब हम बात करते हैं ना आसियान ब्लॉक की, तो आसियान के अंदर आपको बड़े आराम से पता होना चाहिए कि भाई चाइना तो इसका आंसर है ही नहीं, चाइना कैसे आ जाएगा आसियान के अंदर, तो फर्स्ट इनकरेक्ट हो गया। मीथेन सैट की अगर मैं बात करूँ तो, तो ये इसरो के द्वारा नहीं, ये हमने देखा था स्पेस एक्स का जो फाल्कन नाइन रॉकेट है उससे यहाँ पे लॉन्च किया गया था, तो सेकंड स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है। रेड सी की बात करें तो yes this is indeed correct, तो थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगी। आज का आपका होमवर्क क्या रहेगा? आज का आपका होमवर्क रहेगा पहला इकोनॉमी का क्वेश्चन, ठीक है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। इन्फ्लेशन को अगर समझते हो, बॉन्ड और डेटर्स के बारे में अगर आपको जानकारी है तो ईजिली ये क्वेश्चन आप कर ले जाओगे। दूसरा आपका होमवर्क रहेगा पॉलिटी से, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन ना दो तीन बार यूपीएससी ने रिपीट किया हुआ है, इस वजह से मैं ये क्वेश्चन को लेके आया हूँ, हालांकि क्वेश्चन काफ़ी ये ईजी है। कल जो होमवर्क दिया था उसको डिस्कस कर लेते हैं। देखो जब हमने बात करते हैं ना सीज और उनकी बॉर्डरिंग कंट्रीज़ की, तो यहाँ पर ना थोड़ा समझने की कोशिश करना, मैं आपके लिए अलग अलग ले ही आया हूँ मैप्स। अगर मैं बात करूँ ना ब्लैक सी की, तो ब्लैक सी आप जानते हो छः कंट्री के साथ बॉर्डर अपनी टच करता है। ये हो गया आपका Turkey, Bulgaria, Romania, Ukraine, Russia और Georgia. So these are the six countries that actually touch the Black Sea border. इनको आप पर्टिकुलर निमोनिक्स के माध्यम से भी जान सकते हो। इसके साथ ही जब मैं बात करता हूँ यहाँ पर आपके कैस्पियन सी की, तो कैस्पियन सी पांच कंट्रीज के साथ बॉर्डर टच करता है, आपका तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान, रशिया, ईरान और कजाकिस्तान। इसके साथ में ही मेडिटेरियन सी तो देखो बहुत सारी कंट्रीज के साथ बॉर्डर टच कर सकता है, ये आप एक बार इनको गो थ्रू करना। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ आपके रेड सी की, ये तो मैंने आपको कल ही बताया था, ठीक है, जो छः कंट्रीज मैंने आपको बताई थी, जिनके अंदर आपका इजिप्ट हो गया, आपका सूडान हो गया, इसके अलावा आपका सऊदी अरेबिया हो गया, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे, यहाँ पर आपका जिबूती आ जाएगा, ठीक है, इरिट्रिया आ जाएगा साथ में यहीं पे, ठीक है ना, एंड इसके अलावा आपका जो यमन है, ठीक है, तो ये छः कंट्रीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। इसके साथ में ही एड्रियाटिक सी को आप चेक कर सकते हो, यहाँ पर अल्बानिया एक पर्टिकुलर कंट्री यहाँ पे इसको टच करती है। उसके अलावा आपका बॉस्निया हो गया, आपका मॉन्टेनेग्रो हो गया, क्रोएशिया हो गया, ठीक है, स्लोवेनिया हो गया और आपका इटली हो गया। ये कुछ बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं। अगर आपको इनका कुछ का आइडिया होगा ना, मुझे पता है सबका तो शायद आप मेडिटेरेनियन सी का शायद इतना आप याद ना रख पाओ, पर कहीं ना कहीं बाकियों का आप आइडिया, जैसे ब्लैक सी के अंदर तो क्रोएशिया था ही नहीं, ठीक है ना। तो इस तरह से आप कुछ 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 चीज़ों को आप एलिमिनेट करते हुए भी आप अपने आंसर तक चीज़ों को पहुंच सकते हो, ठीक है। तो इसका आंसर आपका जो आंसर बन जाएगा दैट इज़ वन थ्री एंड फोर, क्योंकि एड्रियाटिक अल्बानिया था, बिल्कुल था। कैस्पियन सी के अंदर भी अगर हम बात करें तो मैंने बताया था पांच कंट्रीज थी, ठीक है ना, तो उसके अंदर कजाकिस्तान भी बिल्कुल आता है, मोरक्को भी आता है। रेड सी के अंदर सीरिया नहीं था, आपका सऊदी अरेबिया और सूडान था। तो वन थ्री एंड फोर इसका सही आंसर बन जाएगा। दूसरा आपको मैंने आपको होमवर्क दिया था दैट इज़ जी ट्वेंटी के मेंबर्स। देखो जी ट्वेंटी के मेंबर्स आप यहाँ से याद रख सकते हो। अब याद रखना इसके अंदर अफ्रीकन यूनियन भी ऐड हो चुका है, तो that is a separate thing, ठीक है, तो वो भी इंक्लूड हो चुका है। बाकी जी ट्वेंटी के अंदर ये सात तो देश जो हमारे जी सेवन के हैं, उसके अलावा रशिया और बारह ये और साथ में अफ्रीकन यूनियन, तो इनका आप पॉइंट देख सकते हो। अगर आपको ये चीज़ें पता हैं तो आप देख पाओगे कि जो चारों कंट्रीज़ हैं, अर्जेंटीना, मैक्सिको, ठीक है, अर्जेंटीना, आपका मैक्सिको, आपका टर्की और आपका साउथ अफ्रीका, ये चारों के चारों कंट्रीज आपको देखने को मिल जाएंगी। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन था बट डेफिनेटली आप इसको कर सकते थे। तो दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल PW OnlyIAS जाके इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो एंड अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर बना सकते हो। Thank you very much for the discussion.